आप नहीं मानिएगा तो अब मेरा अधिकार दीजिए और मेरा सम्मान कीजिए। इसके लिए ये अति पिछड़ा संस्था वहाँ से घोषणा होगी और हम लोग वहाँ से निकलेंगे ये मिलर स्कूल मैदान से कल तीन बजे के करीब में। वहाँ से हम लोग ज्ञापन जो है लेकर के मुख्यमंत्री को एक ज्ञापन देंगे अपनी मांग को लेके, और एक ज्ञापन हम लोग प्रधानमंत्री को भेजेंगे द्वारा राज्यपाल Bihar सरकार।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। 2024 यानी इसी वर्ष लोकसभा का चुनाव होना है। चुनाव से पहले तमाम राजनीतिक पार्टियां अति पिछड़ों को, वोटरों को जो है साधने की कोशिश कर रहा है। इसी क्रम में आम जनता पार्टी राष्ट्रीय की ओर से लगभग कई कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसके तहत निदान यात्रा भी निकाला गया है। कई कार्यक्रम को इन्होंने जो है आम जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष विद्यापति चंद्रवंशी ने किया। हालांकि अति पिछड़ों के नुमाइती जो है बहुत पार्टियां जो है वह बताते हैं, चाहे हम आरजेडी की बात करें, जदयू की बात करें, बीजेपी की बात करें, लेकिन आम जनता पार्टी राष्ट्रीय की क्या जरूरत पड़ी कि जो है एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया जिसका नाम है अति पिछड़ा संसद, उसकी जो है आवश्यकता पड़ी। हमारे साथ बात करने के लिए हैं विद्यापति चंद्रवंशी जी। क्या जरूरत पड़ी, आप लगातार अति पिछड़ों को लेकर के आप न्याय यात्रा किए, रैली किए, जनसभा किए, कई तरह का कार्यक्रम आपने किया, लेकिन ये अति पिछड़ा संसद बुलाने का क्या उद्देश्य है?
देखिए, जब हम अति पिछड़ा की हक की लड़ाई लड़ना शुरू किए और जो कर्पूरी जी ने अति पिछड़ा को अधिकार दिया, ये सभी बातों का मूल्यांकन किया गया। उसके बाद हमने कहा कि अति पिछड़ा की बातों को समझने के लिए हमें जाना होगा गांव-गांव में, पंचायत पंचायत में, जिला में। तो हमने 24 जनवरी 2023 से हम कर्पूरी ग्राम से, पितौंझिया ग्राम से, जहां उनका जन्म स्थान था, वहां से हम चले और हमने उसका नाम दिया निदान यात्रा। तो निदान यात्रा जिस समय हमने निकाला, उसी समय माननीय मुख्यमंत्री जी समाधान यात्रा निकाल रहे थे। ये दोनों सब पर्यायवाची हैं। तो समाधान यात्रा, तो मेरा ये कहना है कि निदान यात्रा इसलिए हमने निकाला चूँकि उस समय जो समस्याएं अति पिछड़ा समाज के बीच खड़ी हो रही थी या जो उनका अधिकार छीना गया था, उसमें जनता जो अति पिछड़ा समाज की थी बहुत परेशान थी और अपने आप को ठगा महसूस कर रही थी। <clears throat> मुख्यमंत्री जी जब समाधान यात्रा में चले तो समाधान का मतलब है कि समस्या है इसलिए उसका समाधान खोज रहे थे। तो सवाल यह है कि जब सत्रह बरस में उस समस्या का समाधान नहीं किए इसलिए समाधान यात्रा पर निकले थे। लेकिन हम जब निकले, जब जब गांव में, पंचायत में और जिला में बार जब निदान यात्रा का सभा मेरा होने लगा, उसमें लोग मिलने लगे, तो लोगों ने बताया कि हम लोग के साथ ऐसा है। तो इन सभी बातों को लेके हम लोग Bihar के सभी ज़िले में होते हुए हम लोग अंत में जो है ये निर्णय लिया कि नहीं, ये जो अति पिछड़ा समाज है इनके हक देने के बदला हक छीना जा रहा है, बहुत तरीके से छीना जा रहा है, जिसे कि हम उदाहरण समेत भी आपको बता सकते हैं।
तो इसके लिए जब हमने कहा कि नहीं अब ऐसे नहीं होगा, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी जो हैं उनके बारे में जो भी गठबंधन है या कोई भी दल है वो सब यही मान रहे हैं कि अति पिछड़ा का वोट माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी के झोला में है, उनकी झोली में है। तो सवाल ये उठता है कि उनकी झोली में है, ये टेकन फॉर गारंटेड एक शब्द होता है कि सभी मानते हैं कि उनकी झोली में है। अब भारतीय जनता पार्टी उन्हें ले आई है अपने साथ, तो समझ रही है कि अति पिछड़ा का वोट बैंक हमको, वोट मेरे तरफ आ गया। अब देखिए उसका परिणाम ये हुआ कि इतना गारंटेड है ये लोग कि अभी जो है पिछली बार डिप्टी सीएम का एक कुर्सी जो है अति पिछड़ा समाज को मिला था, इस बार छीन लिया गया। तो ये सब बातें बता रही है कि अति पिछड़ा का वोट जो है टेकन फॉर गारंटेड है कि वो मिलेगा ही मिलेगा। तो सवाल ये उठता है यहाँ जनता अति पिछड़ा का हक छीना जा रहा है, उसे अधिकार देने की बात है। हमने कहा उदाहरण समेत भी हम बता सकते हैं अभी, जैसे कि अधिकार छीनने की बात, अभी देखिए 18% आरक्षण था अति पिछड़ा को, 12% था पिछड़ा को। अभी जब जातीय जनगणना हुई तो मुख्यमंत्री जी ने अभी आरक्षण की सीमा बढ़ाई। आरक्षण की सीमा जब बढ़ाई तो अपना आरक्षण जो पिछड़ा वर्ग का आरक्षण है जिसमें वो भी आते हैं, उस आरक्षण का सीमा था 12%, उन्होंने उसे किया 18%, यानी कि 12 का आधा 6 होता है, यानी 50% उन्होंने बढ़ा लिया। तो 12 का आधा जब 6 उन्होंने बढ़ाया तो 18 का आधा 9 होता है। 18 अति पिछड़ा का आरक्षण था तो 18 का आधा 9 होता है, तो 18 था पहले से, उसमें 9 जोड़ दीजिए तो 27 होता है। लेकिन अति पिछड़ा को मिला कितना, 25%, पच्चीस प्रतिशत का आरक्षण मिला, तो मिलना चाहिए 27%, जब 18 में 9 जोड़ते हैं तो। तो ये सब बहुत टेक्निकल तरीके से नुकसान किया जा रहा है।
लेकिन लेकिन आप जो कार्यक्रम को कर रहे हैं, ये कार्यक्रम, यह कार्यक्रम से Bihar में कई पार्टियों को जो है आप चुनौती दे रहे हैं, एक तरह से कहा जाए तो उनके लिए मुश्किल खड़ा करना, चाहे आरजेडी हो या फिर बीजेपी हो या फिर जदयू।
देखिए नहीं नहीं देखिए राजनीतिक दल का के, का जो सवाल है, राजनीतिक दल हमेशा पिछड़े को, वंचित को, जो निचले पायदान पर हैं उसकी बात करता है, उसकी बात नहीं करता है राजनीतिक दल जो ऊपर बैठे हुए हैं। इसलिए वो चुनौती हो या जो हो, उससे कोई लेना देना नहीं, हम लोग को अपनी काम को पूरा करना है, अपना लक्ष्य देखते हैं हम लोग। इसलिए हमने कहा कि अभी मैं उदाहरण दे रहा था तो एक उदाहरण आरक्षण का हमने दिया, दूसरा उदाहरण देख लीजिए कि 20% जब आरक्षण अभी पंचायती राज में हमको मिला हुआ था अति पिछड़ा समाज को, जब आरक्षण की सीमा बढ़ा रहे थे, जातीय जनगणना हो गई, 36% का आंकड़ा उभर के अति पिछड़ा समाज का आया, तो फिर आप उसका पंचायती राज का आरक्षण जो 20% उसे क्यों नहीं बढ़ाया आप?
ये तो वाजिब मांग है भाई, तो इसे नहीं बढ़ाया गया इसलिए क्योंकि जब उसे बढ़ा दिया जाएगा तो फिर अति पिछड़ा की संख्या प्रतिनिधित्व तो बढ़ जाएगी, वहाँ पर भी नुकसान। अभी देखिए अति पिछड़ा समाज के में आज कई वर्ष पहले माननीय मुख्यमंत्री जी ने पांच जातियों को उसमें डाल दिया, अति पिछड़ा समाज में डाल दिया। अपना प्रतिशत बारह था आरक्षण का, उतना ही रहने दिया। हम लोग का पुराना आरक्षण अठारह प्रतिशत था, उसमें और पांच ही जाति को डाल करके एक प्रतिशत भी उसका आरक्षण नहीं बढ़ा। और अभी जब आरक्षण बढ़ा रहे हैं तो अपना पचास प्रतिशत बढ़ा लिए, हम लोग का अड़तीस दशमलव आठ प्रतिशत बढ़ा रहे हैं। कहाँ कहाँ नहीं नुकसान हो रहा है, ये से समझने की जरूरत है। यही बातों को हमने देखा कि अति पिछड़ा में जो बुद्धिजीवी वर्ग है उन्होंने व्याकुल परेशान हैं और कि अति पिछड़ा समाज का वोट बैंक सिर्फ वोट ले रहे हैं सब और उनको हक देने को नहीं चाहते हैं। हम लोग आक्रोश मार्च निकाला था, उसके बाद केंद्र में भी अभी देखिए तैंतीस प्रतिशत महिलाओं को आरक्षण दिया गया, राजनीतिक आरक्षण, उसको क्या किया गया, महिला के नाम पर दिया गया। अरे महिला के नाम पर दिए गए तो कमज़ोर, एक मजबूत और कमज़ोर को एक साथ दे दोगे तो कभी वो सकेगा उससे कभी। इसलिए जब आप दिए थे तैंतीस प्रतिशत तो उसे तीन भाग में बांटना चाहिए, ये अगड़ों के लिए, ये पिछड़ों के लिए, ये अति पिछड़ों के लिए। उस तरह से जो ठीक है, केंद्र में अगर अभी वर्गीकरण नहीं हुआ है तो कम से कम उस आधार पर तो दिया जा सकता है। पिछड़ा को अलग कर देते, अगड़ा को अलग कर देते, जो वहाँ अभी है सीमा आरक्षण की, तो ये सब नहीं किया जाए। तो मेरा ये कहना है कि इन्हीं सब बातों को ले करके अब क्या स्थिति है कि सभी समझ रहे हैं टेकन फॉर गारंटेड, नीतीश जी आ गए, मन अति पिछड़ा का वोट आ गया। तो सवाल ये उठता है कि ये जो अति पिछड़ा सांसद एक फरवरी 2024 में हम लोग मिलर स्कूल मैदान में कर रहे हैं, यह बताना चाहते हैं कि ये भीड़ जो है, ये भीड़ आई है, एक नहीं नहीं ताकत नहीं।
यानी अति पिछड़ों की ताकत को दिखाएँगे आप।
देखिए भीड़ जो है, समझने की बात है, मेरा इस पर पूरी तरह कॉन्सेप्ट क्लियर है। भीड़ आपकी ताकत नहीं है, भीड़ आती है, सुनती है, चली जाती है। लेकिन जब वह भीड़ वोट बैंक में बदल जाती है, वोट में बदल जाती है और आपको वोट करने लगेगी, तब वो आपकी ताकत होगी। तो यही ताकत को मैं लोकसभा चुनाव में यदि हमारा उचित अधिकार दोनों में से कोई गठबंधन नहीं देगा, हमारा हक और हमारा अधिकार नहीं देगा, तो इसी को हम चालीसों सीट पर लोकसभा में चुनाव में हम प्रयास करेंगे कि अपने प्रत्याशी डाल के और अति पिछड़ों का बोक वोट हम अपनी पार्टी को, आम जनता पार्टी राष्ट्र को दिलाएंगे। और तब हम बात करेंगे कि जब आप नहीं मानिएगा तो अब मेरा अधिकार दीजिए और मेरा सम्मान कीजिए। इसके लिए ये अति पिछड़ा संस्था वहाँ से घोषणा होगी और हम लोग वहाँ से निकलेंगे ये मिलर स्कूल मैदान से कल तीन बजे के करीब में। वहाँ से हम लोग ज्ञापन जो है लेकर के मुख्यमंत्री को एक ज्ञापन देंगे अपनी मांग को लेके। एक ज्ञापन हम लोग प्रधानमंत्री को भेजेंगे द्वारा राज्यपाल Bihar सरकार। तो ये हम लोग का कार्यक्रम है और उसमें कल बहुत सा निर्णय होगा और अति पिछड़ा समाज अपनी बात, अपनी हक की लड़ाई लड़ने के लिए एकजुट हो रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था आम जनता पार्टी राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष विद्यापति चंद्रवंशी का। भले ही राजनीतिक पार्टियां या नहीं कह रही हो कि ताकत दिखाना या प्रदर्शित करना हो, लेकिन ये कहीं ना कहीं चुनाव से पहले जो है अति पिछड़ों की ताकत या शक्ति जो कहा जाए वो प्रदर्शित जो है आम जनता पार्टी राष्ट्रीय करने जा रहा है। इसका परिणाम जो है तमाम राजनीतिक पार्टियां, पार्टियों को जो भी है चुनौती एक तरह से कहा जाए कि दे रहे हैं। क्या आगे आने वाले चुनाव में इसका फायदा होगा, इन सब बिंदुओं पर जो है पार्टियों की नज़र रहेगी। और ख़ास तौर से अगर देखा जाए तो जो भी अपडेट सामने निकल करके आएगा News4Nation आप तक जरूर साझा करेगा। इस पर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।